Hello lovely foodies, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ व्रत में बनाने वाली एक आसान सी टेस्टी रेसिपी। तो जैसा कि आप लोग को पता है नवरात्रि का फास्ट स्टार्ट हो चुका है, तो उसी में बनाई जाने वाली एक रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ये है साबूदाने की वड़े की रेसिपी। तो इसके लिए सबसे पहले हमने भिगोए हुए साबूदाना ले लिया है। तो रात भर मैंने साबूदाना को भिगो के रख लिया था। दो बोल मैंने यहाँ पे साबूदाना भिगो के रखा था। साबूदाना भिगोते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखिए, पानी इतना ही डालिए जितने में बस साबूदाना डिप हो जाए, उससे आपके साबूदाना खिले खिले हुए मिलेंगे आपको मॉर्निंग में। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है तीन बॉइल्ड आलू का पेस्ट इसमें डाला है। आलू को हमें बॉईल कर लेना है और उसके बाद हाथों से उसको हल्का हल्का मैश कर लेंगे, वही इसमें हमें ऐड करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर तीन हरी मिर्च और एक इंच के बराबर अदरक का पेस्ट बनाया है, वो इसमें डाला है। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है बारीक कटा हुआ धनिया। धनिया अगर आप लोग व्रत में नहीं खाते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। साथ में हम इसके डाल देंगे तीन से चार चम्मच राजगिरे का आटा, या कोई भी व्रत में आटा जो आप खाते हैं ना वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और साथ में हम डाल देंगे इसके नमक, स्वाद अनुसार सेंधा नमक मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे डाला है दो चम्मच के बराबर सेंधा नमक और थोड़ा सा आधी चम्मच के बराबर हम इसमें डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। तो लास्ट में हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। तो यहाँ पर पूरे एक नींबू का रस हमें इसमें डालना है। अब हम इसमें जो हमने मिक्सचर बनाया है इसको हाथों की मदद से अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है पूरा, और तब तक हम इसे मिक्स करेंगे जब तक कि इसमें बाइंडिंग नहीं आ जाती है। तो हल्के हाथों से ही इसको मिक्स कीजिए। इसमें आप देखेंगे थोड़ी देर में ना बाइंडिंग आनी चालू हो जाएगी। अगर ये मिक्सचर हल्का भी हाथों पे चिपक रहा है तो हम यहाँ पर एक से दो चम्मच घी का डालेंगे और उसके बाद वापस से इसको बाइंड करना चालू करेंगे। जैसे हम आटा गूंथते हैं ना उस तरीके से ही हमें इसे बाइंड करना है। और देखिए ये हमारा बाइंड होने लग गया है मिक्सचर। अब हम इसको सेपरेटली एक बोल में डाल देंगे। पूरे मिक्सचर को बोल में डाल लेने के बाद अब हमें इसके वड़े बनाने हैं। तो उसके लिए हम ले लेंगे थोड़ा सा पानी एक कटोरी में, हाथों में अपने हल्का हल्का पानी लगा लेंगे और एक प्लेट हमें ले लेनी है जिसमें हम वड़े बना के एक साथ तैयार करके रखने वाले हैं। अभी हमें छोटा सा मतलब एक पोर्शन ले लेना है जो ये मिक्सचर हमने बनाया है उसका, और उसको ना हल्का सा एक राउंड बॉल बनाएंगे और उसको अपने हाथों की दोनों हथेलियों की मदद से उसको हल्का सा प्रेस कर देंगे। तो हमारा साबूदाने वड़ा जो है वो तैयार हो जाएगा। बस इतना छोटा सा ही इसका प्रोसीजर है बनाने का। बहुत आसानी से बहुत जल्दी आप इसको बना सकते हैं। काफ़ी स्पीडी तरीका है ये व्रत में बहुत टेस्टी कुछ बनाने का। और अगर आप इसको डीप फ्राई नहीं करना चाहते ना, आप इसको शैलो फ्राई करके भी बना सकते हैं। तो मैंने तो इसको डीप फ्राई करके बनाया था, तो मैं वही वाला प्रोसीजर आपको बता रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने सारे वड़े बना के रख लिए थे। कुछ इस तरीके से आपको वड़े हमारे दिखेंगे बनने के बाद। और अब हम गरम कर लेंगे रिफाइंड ऑयल। अगर आप व्रत में रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल नहीं करते तो आप यहाँ पे घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाता है मीडियम हॉट, हम उसमें एक एक करके सारे वड़े डालने चालू करेंगे।
एक बारी में दो से तीन वड़े आप रखिए, उसको अच्छे से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक एक साइड से सेकना है। जैसे ही उसमें हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा उसको दूसरी साइड हम पलट लेंगे। तो दोनों साइड से हमें इसे अच्छा सा बहुत प्यारा सा गोल्डन ब्राउनिश कलर जब तक नहीं आता है ना तब तक इसे सेकना है। और बन के जब ये रेडी होता है ना sabudana vada, I am hundred percent sure आपको ये पसंद आने वाला है, क्योंकि ये बहुत टेस्टी बनता है। और इसको ना हम इंजॉय करते हैं जो एक मीठी चटनी बनती है, पीनट चटनी बोलते हैं जिसको, व्रत में बनाई जाती है, तो उसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल चुकी हूँ। आप चाहें तो व्रत की रेसिपीज़ की जो प्लेलिस्ट है उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं, उसमें और भी बहुत सारी रेसिपीज़ हैं। और मैं आई बटन पे भी रेसिपी का लिंक आपके साथ शेयर कर दूंगी आपके रेफरेंस के लिए। तो देखिए कितनी आसानी से हमने Sabudana vada रेडी कर लिया है। इसको जो मैंने खाया था, मैंने तो इसको ग्रीन चटनी और पीनट चटनी के साथ एंजॉय किया था। पीनट चटनी या पीनट रायता आप बोल सकते हो, ये हल्का खट्टा मीठा टैंगी सा इसका फ्लेवर होता है, बहुत टेस्टी लगता है Sabudana vada के साथ। तो देखिए कितनी प्यारी हमारी व्रत की प्लेट बनके रेडी हुई है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इसको जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइए आपको ये पसंद आई है या नहीं। मैं जल्दी मिलूंगी आपसे इसी तरीके की रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए loving, keep supporting, bye bye.
Keep.